Hello everyone, today's topic forearm lateral projection. आज की वीडियो में जो हम समझेंगे वह रहेगा इन ट्रोमा केसेस में हम फोरआर्म की Lateral view कैसे करते हैं। लास्ट वीडियो में जो हमने डिस्कस करा था Lateral view के प्रोजेक्शन के रिगार्डिंग, जिसमें हमने समझे थे चेयर की डायरेक्शन, कैसेट का साइज क्या होगा, लेटरल प्रोजेक्शन के कौन-कौन से टाइप हो गए, हम कैसे कर सकते हैं, इसके बाद एफएफडी क्या होगी, डायरेक्शन एंड सेंटरिंग पॉइंट क्या होगी, फैक्टर क्या रखेंगे, इसेंशियल इमेज करैक्टरिस्टिक क्या होगी, लेटरल प्रोजेक्शन की एनाटॉमी क्या होगी और रेडिएशन को हम रेड्यूस कैसे कर सकते हैं। जो आज का हमारा पॉइंट है, अगर कोई भी ट्रोमा केसेस आ जाए उसमें हमें क्या करना होता है। In trauma cases it may be impossible to move the arm into the cassette position describe. मतलब कि अगर कोई भी ट्रोमा केसेस में अगर हम आर्म को मूव नहीं कर सकते तो उसमें एक आप मॉडिफाइड टेक्निक का यूज कर सकते हैं। उसमें हमें ये ध्यान देना होता है, अगर कोई भी रेडियोग्राफर है या कोई भी टेक्नोलॉजिस्ट कर रहे हैं तो उस समय आपको एक पोजीशनिंग बेस्ट तरीके से करनी होती है। जैसे कि यहाँ पे आप समझेंगे, if the limb can not be move through 90 degree then a horizontal beam should be used. अगर ट्रोमा केसेस में सबसे पहले आपको जो यूज में लानी है वो लानी है आपको हॉरिजॉन्टल बीम। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल बीम क्या होती है, जैसे कि आपकी ये ऊपर से नीचे की साइड डायरेक्शन है तो ये आपकी होती है पूरी की पूरी वर्टिकल बीम। अगर ये जस्ट सामने से अगर थ्रू हो तो कोई भी अगर सामने से ये जाए, यहाँ पे ये होती है हॉरिजॉन्टल, ये होती है आपकी वर्टिकल। यहाँ पे सबसे पहले क्या लेना है, हॉरिजॉन्टल बीम को यूज में लेना है। अगर 90 डिग्री से आर्म्स आपका पूरा का पूरा रोटेट ना हो पाए, 90 डिग्री का एंगल ना कर पाए। सेकंड पॉइंट, जो भी रिस्ट जॉइंट है इसके साथ जो एल्बो जॉइंट है ये दोनों इंक्लूड होनी चाहिए किसी भी इमेज को करते समय। और यहाँ पे कोशिश करिए कि अगर इन ट्रोमा केसेस में जो भी पेशेंट का हैंड है उसे रोटेट करने की कोशिश ना करिए, उसे हमें एक अटेम्प्ट में पूरा का पूरा क्लियर कर लेना चाहिए। और यहाँ पे हम अगर सेंटरिंग पॉइंट की बात रखेंगे तो हॉरिजॉन्टल जो बीम में सेंटरिंग पॉइंट का यूज करेंगे वो आप सेंटर में एल्बो जॉइंट और यहाँ से एल्बो जॉइंट के जस्ट मिडवे बिटवीन में यूज कर सकते हैं। तो ये थी एक ट्रोमा केसेस कि हमें ट्रोमा केसेस कैसे करना है किसी भी कंडीशन में अगर फोरआर्म का व्यू आ जाए। यहाँ पे सबसे ज़्यादा देखा जाता है कि ये किसी ना किसी एक्सीडेंटल में, जैसे कि अगर एग्जांपल में ले व्हीकल एक्सीडेंट हो गया, किसी भी एक्सीडेंटल केसेस में ये सब देखे जा सकते हैं। अगर इस कंडीशन में पेशेंट को सुपाइन भी लेटा सकते हैं। सुपाइन लेटाने के बाद जो आपकी हैंड की डायरेक्शन होगी, जस्ट जो इसका ऊपर का पार्ट होगा फोर आर्म का, ये पूरा आपके ट्यूब के साइड इसका डायरेक्शन होगा फेसिंग अपवर्ड, और नीचे का पार्ट पूरा का पूरा कॉन्टैक्ट होगा। और एक आप फोम पैड का यूज ले सकते हैं सेवन से एट इंच की नॉर्मल में, जिससे कि क्या हो एक लेवल पे आ सके। और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल बीम लेनी है, जो इसकी एफएफडी होगी नॉर्मल में वो आप यूज में कर सकते हैं।
थर्टी टू फोर्टी इंच के बिटवीन, इसके बीच में कोई भी यूज कर सकते हैं। फैक्टर नॉर्मल रखना है, जैसे आप रखें अगर एट हंड्रेड एम ए की मशीन पे वर्क कर रहे हैं तो आप फैक्टर में नॉर्मल फिफ्टी सिक्स के वी पी और इसके साथ एट एम एस का यूज कर सकते हैं। ये थी आज की हमारी टॉपिक छोटा सा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।